आज हम पढ़ेंगे हमारे अध्याय दो, स्थिर वैद्युत विभव एवं धारिता के कुछ पुनरावृत्ति प्रश्न जो वस्तुनिष्ठ होंगे और आंकिक प्रश्न होंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम अध्ययन करेंगे अध्याय दो, स्थिर विद्युत विभव, इसके आंकिक प्रश्न, पुनरावृत्ति एवं वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो सबसे पहला प्रश्न देखते हैं। ये एक न्यूमेरिकल है। दो प्लेटों के बीच दो सेंटीमीटर की दूरी है और विभवांतर उन दोनों के बीच में 200 वोल्ट है। दोनों प्लेटों के बीच में हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। आपने अभी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभवांतर में संबंध पढ़ा है। हम देख लेते हैं इस सवाल में हमें दिया क्या क्या है। हमें दिए डिस्टेंस दोनों प्लेटों के बीच की दूरी सेंटीमीटर में। तो जब भी हम कोई सवाल करते हैं तो हम सबसे पहले उसको एसआई सिस्टम में एक ही यूनिट में चेंज करते हैं। तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे, यानी 100 का भाग देंगे। 100 का भाग देने का मतलब है 10 की घात ऋण दो का गुणा करना। तो ये हमारा सेंटीमीटर से मीटर में बदल गया। डिस्टेंस, पोटेंशियल डिफरेंस कितना दिया है, वोल्टेज कितना दिया है, 200 वोल्ट। अब हम जानते हैं तीव्रता हमको निकालना है। हम जानते हैं कि विभवांतर बराबर तीव्रता गुणित दूरी। संधारित्र की जब आपने धारिता निकाली तब इस सूत्र का इस्तेमाल किया था विभवांतर निकालने के लिए। इसके अलावा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभवांतर में जो संबंध आपने निकाला, जिससे आपने विभव प्रवणता की परिभाषा भी निकाली, उसमें ये फार्मूला निकला है। तो विभवांतर बराबर क्या होता है, तीव्रता गुणित दूरी। तीव्रता क्या, ई, दूरी क्या, डी। तो हमको क्या निकालना है, ई। तो हम इस फार्मूले को इस तरह से लिख सकते हैं, ई बराबर पक्षांतर हो जाएगा डी का, तो V अपॉन डी आ जाएगा। अब हम ये वैल्यूज रख देंगे। तो V की वैल्यू हमारे पास क्या है, 200 वोल्ट है, हमने इसको ऊपर रख दिया। D की वैल्यू क्या है, डिस्टेंस कितनी है, दो गुणित दस की घात ऋण दो। अब इस दो से हम इस 200 को काट देंगे, कितनी बार कटेगा, 100 टाइम्स, दो एकम दो और ये डबल जीरो, ये हमारा 10 की घात ऋण दो ऊपर चला जाएगा, तो ये प्लस का हो जाएगा। तो 10 की घात दो ये और दो जीरो ये, तो 10 की घात चार आ जाएगा। यूनिट क्या आएगा, वोल्ट पर मीटर। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का यूनिट इसी पोटेंशियल ग्रेडियंट से ये निकला है, वोल्ट पर मीटर। वोल्ट we ऊपर है, डी नीचे है। और एक तीव्रता का सूत्र होता है E is equal to F upon Q naught, उससे इसका यूनिट क्या निकलता है, न्यूटन प्रति कूलाम। तो दोनों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के फार्मूले हैं, आप लोग याद रखें।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक चालक को 10 की घात ऋण आठ कूलाम आवेश देने पर उसका विभव 100 वोल्ट हो जाता है, क्या होगी? तो हम देख लेते हैं Q बराबर हमको क्या दिया है, 10 की घात ऋण आठ कूलाम। वोल्टेज कितना दिया है, 100 दिया है। अब धारिता हम जानते हैं, निकालना है, C बराबर क्या होता है, Q अपॉन V। किसी चालक के विभव में इकाई वृद्धि करने के लिए जितना उसको आवेश दिया जाता है उसी को कहते हैं चालक की धारिता। अब Q हमारे पास है 10 की घात ऋण आठ, हमने ऊपर रख दिया। वोल्टेज हमारे पास है विभवांतर 100, अब ये 10 की घात दो ऊपर जाएगा तो ये ऋण का हो जाएगा 100 यानी 10 की घात दो, एक हजार यानी 10 की घात तीन, दस हजार यानी 10 की घात चार, तो ये 10 की घात ऋण दो ऊपर हो गया, आठ और दो क्या हो गए, दस हो गए। यूनिट क्या होता है, फेरेड होता है धारिता का, तो ये आ गया हमारा 10 की घात ऋण दस फेरेड। थर्ड क्वेश्चन हम करते हैं, एक गोलीय चालक की धारिता वन माइक्रोफैरेड है, इस गोले का व्यास ज्ञात कीजिए। तो पहले हम रेडियस निकालेंगे, माइक्रोफैरेड को किसमें चेंज करेंगे, फेरेड में चेंज करेंगे। आपको पता है एक माइक्रोफैरेड दस की घात ऋण छः फेरेड के बराबर होता है, एक नैनोफैरेड दस की घात ऋण नौ फेरेड के बराबर होता है, एक पिकोफैरेड दस की घात ऋण बारह फेरेड के बराबर होता है। तो हमने इसको चेंज किया। अब हमको क्या निकालना है, व्यास निकालना है, डायमीटर निकालना है। गोलीय चालक की धारिता उसकी त्रिज्या के अनुक्रमानुपाती होती है, ये एक प्रश्न है। उसका डेरिवेशन आता है तो सी इज इक्वल टू होता है four pi epsilon zero R. Four pi epsilon zero constant है, ये तो आप फर्स्ट यूनिट से, फर्स्ट चैप्टर से पढ़ रहे हैं। लेकिन one upon four pi epsilon naught की वैल्यू होती है, कूलम्स लॉ से ये आपने सीखा है, nine into ten to the power nine. तो हम फोर पाई एप्सिलॉन not इसके निकालेंगे तो इसका उल्टा हो जाएगा, one upon nine into ten to the power nine. अब हमने इस फार्मूले में ये मान रख दिए, सी की जगह कितना, दस की घात ऋण छः, ये इस तरफ आ जाएगा। फोर पाई एप्सिलॉन जीरो की वैल्यू कितनी है आई, वन अपॉन नौ गुणित दस की घात नौ, ये रख दिया। आर हमको कैलकुलेट करना है तो आर को यहीं रहने दिया। इसका पक्षांतर करोगे तो ये किसमें है, भाग में है, तो ये किसमें हो जाएगा, गुणा में। तो दस की घात ऋण छः गुणित नौ गुणित दस की घात नौ, ये आर की वैल्यू आएगी। अब इसको आप देख लीजिए, नौ में से छः गया तीन, तो नौ गुणित दस की घात तीन आएगा मीटर में। हमको व्यास निकालना है तो त्रिज्या आ गई, व्यास त्रिज्या का क्या होता है, दुगना होता है, तो हम दो का इसमें क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, दो गुणित नौ गुणित दस की घात तीन, तो अठारह गुणित दस की घात तीन।
देखिए साइंटिफिक जो Physics में वैल्यू लिखी जाती है, आंसर न्यूमेरिक वैल्यू लिखी जाती है, उसमें पहली अशून्य संख्या के बाद दशमलव होता है। तो यहाँ 18.0 है, दशमलव यहाँ है। आपको पता है दशमलव को जब हम बाईं तरफ खिसकाते हैं तो 10 के ऊपर एक घात प्लस की बढ़ जाती है और दाईं तरफ खिसकाते हैं तो एक माइनस की बढ़ती है। तो यदि हम इसको साइंटिफिक मेथड से लिखें तो ये आएगा 1.8 point eight into ten to the power four metre. तो ये आंसर लिखेंगे तो भी आपका सही है और ये आंसर लिखेंगे तो भी आपका सही है। तो ये न्यूमेरिकल हमने इस चैप्टर से संबंधित किए।
फोर्थ क्वेश्चन हमारा आ रहा है, बिंदु आवेश Q के कारण R दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो R दूरी पर आपने डेरिवेशन किया है बिंदु आवेश के कारण one upon four pi epsilon zero Q upon R square, ये हमारी तीव्रता का सूत्र है। प्रश्न ऐसा भी आ सकता है कि ये समानुपाती है कि व्युत्क्रमान, तो आपको आर स्क्वायर दिख रहा है नीचे, नीचे यानी व्युत्क्रमानुपाती। यदि ऑप्शन में ये दिया है तो ये वन अपॉन आर स्क्वायर होगा। चार ऑप्शन में से एक वन अपॉन आर भी हो सकता है, वन अपॉन आर त्रिघात भी हो सकता है, लेकिन सही क्या होगा, वन अपॉन आर स्क्वायर. निर्वात की विद्युतशीलता का मान कितना होता है, ये भी हमने जब कूलाम्स लॉ पढ़ा था तब आपको बताया था, eight point eight five into ten to the power minus twelve C square means coulomb square per newton into metre square, ये उसका यूनिट है, कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर, इसे ध्यान रखें। सिक्स्थ क्वेश्चन हमारा ये है कि एक समान विद्युत क्षेत्र में किसी ध्रुव, द्विध्रुव को क्षेत्र से थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, और साथ ही हम 180 का भी आपको बता देंगे। तो ये कार्य का सूत्र है P E one minus cos theta. इसमें एक डेरिवेशन हमने किया था tau is equal to P sine theta. यदि मानक स्थिति से द्विध्रुव को घुमाया जाता है तो वो इसकी स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। मानक स्थिति माने 90 डिग्री, और 180 से यदि हम घुमाएँ तो वो उसकी स्थितिज ऊर्जा है। तो 180 से हम निकाल के देखते हैं तो थीटा की जगह क्या रख देंगे, 180। कॉस 180 की वैल्यू होती है माइनस वन, माइनस वन होती है तो ये हो जाएगा P E one minus minus one यानी टू पी ई, ये 180 में टू पी ई मिलेगा। और डब्ल्यू का सूत्र हमारा ये है one minus cos theta. Next question पे हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, वायु में एकांक धनावेश से निकलने वाला कुल विद्युत फ्लक्स होता है। अब फ्लक्स कैसे निकलता है? फ्लक्स निकलता है गॉस थ्योरम से। Phi E is equal to Q upon epsilon zero. अब ये एकांक धनावेश है, एकांक का मतलब एक यूनिट, तो यहाँ क्या आ जाएगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो आ जाएगा। ये ऐसा भी आ सकता है यदि ऑप्शन में आपके आ रहा है एप्सिलॉन जीरो की पावर माइनस वन इनवर्स, तो ये, ये और ये एक ही बात है। एप्सिलॉन जीरो को ऊपर ले जाएँगे तो पावर इस पे कुछ नहीं है माने वन है, तो ये माइनस वन हो जाएगा। तो दोनों ऑप्शन ठीक है, एप्सिलॉन जीरो इनवर्स माने माइनस वन या एप्सिलॉन जीरो की घात माइनस एक या वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो।
एट्थ क्वेश्चन है हमारा, द्विध्रुव आघूर्ण P वाले द्विध्रुव के कारण इसके केंद्र से R दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो आपने तीव्रता निकाली है केंद्र से आर दूरी पर, अक्षीय स्थिति में भी निकलती है और निरक्षीय स्थिति में भी निकलती है, लेकिन अक्षीय स्थिति में कूलम्ब कांस्टेंट आगे आता है one upon four pi epsilon zero two P upon R cube R त्रिघात अक्षीय में, और निरक्षीय में आती है P अपॉन आर क्यू, लेकिन आर क्यू सम में आता है। इसका मतलब है ई समानुपाती वन अपॉन आर त्रिघात या आर की पावर माइनस तीन, ये दोनों आंसर सही हैं। आर त्रिघात के व्युत्क्रमानुपाती होती है और बिंदु आवेश के कारण आर वर्ग से ध्यान रखना। धातु का परावैद्युतांक कितना? अनंत। धातु का परावैद्युतांक क्या होता है? अनंत होता है। और वायु का परावैद्युतांक एक होता है। कितना होता है? वन होता है। ये शून्य गलती से यहां प्रिंट हो गया है। वायु का परावैद्युतांक कितना होता है? वन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, द्विध्रुव के कारण किसी बिंदु पर विभव भी दूरी आर पर किस प्रकार निर्भर करता है? तो V समानुपाती आर स्क्वायर. द्विध्रुव के कारण जितने हमने दो सूत्र निकाले, देखिए निरक्षीय स्थिति में तो द्विध्रुव क्या होता है? जीरो होता है, और अक्षीय स्थिति में आर दूरी पर यदि हम विभव निकालें तो वो वन अपॉन आर स्क्वायर आता है। विभव का सूत्र ही है one upon four pi epsilon zero Q upon R square, Q upon R और द्विध्रुव के कारण वन अपॉन आर स्क्वायर. निरक्षीय स्थिति में निकालेंगे तो क्या आएगा? जीरो आएगा। ये दोनों डेरिवेशन हमने किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, समविभव पृष्ठ और विद्युत बल रेखाओं के बीच का कोण। तो आपने पढ़ा है समविभव पृष्ठ के गुण में, मैंने एक वीडियो में आपको बताया है कि वो लंबवत होती, विद्युत बल रेखाएं समविभव पृष्ठ के लंबवत होती। लंबवत का मतलब कोण कितना होगा? 90 डिग्री का कोण होगा। ये हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन है। थर्टीन, कूलाम पर वोल्ट किस राशि का मात्रक है? देखिए ये जनरल यूनिट नहीं लिखा है उस राशि का। देखिए कूलाम मतलब आवेश ऊपर, वोल्ट मतलब भी नीचे, Q upon V, Q upon V का मतलब क्या होता है? धारिता सी, जिसका मात्रक क्या है? फेरेड है। तो फेरेड और कूलाम प्रति वोल्ट दोनों एक ही बात है। तो यदि कूलाम पर वोल्ट आता है तो ये काय का? कैपेसिटी का है, कैपेसिटेंस का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब किसी अनावेशित चालक को आवेशित चालक के पास लाते हैं तो आवेशित चालक का विभव कितना हो जाता है? कहने का मतलब कम हो जाता है या बढ़ जाता है। तो जब भी कोई अनावेशित चालक लाया जाता है, संधारित्र का सिद्धांत है, तो आवेशित चालक के पास अनावेशित चालक लाते हैं तो प्रेरण की क्रिया होती है। अंदर के सतह पर माइनस चार्ज आता है और बाहर की सतह पर प्लस चार्ज आता है। तो अंदर वाला माइनस उसके विभव को क्या कर देता है? कम कर देता है। तो अनावेशित चालक यदि लाएँगे तो विभव क्या हो जाता है? घट जाता है। समांतर प्लेट संधारित्र के दो डेरिवेशन हमने किए हैं, उनमें आपने यही कॉन्सेप्ट पढ़ी है। प्रेरण से अंदर वाले तल पर ऋण, बाहर वाले तल, तल पर प्लस, और बाहरी तल पृथ्वी से जुड़ा होता है तो प्लस पृथ्वी में चला जाता है। फिफ्टीन क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या आ रहा है। यदि दो आवेशों के बीच की दूरी दुगनी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाला बल कितना हो जाएगा? सवाल ये कि दो आवेशों के बीच लगने वाला बल फ़र्स्ट यूनिट के फ़र्स्ट चैप्टर में मान लीजिए फ़र्स्ट ही क्वेश्चन है, कूलम्स लॉ। कूलम्स लॉ से बल निकालते हैं तो हम करके देखते हैं दुगना करेंगे तो क्या होगा। देखिए यहाँ, ये हमारा फार्मूला है, ये Coulomb constant one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. अब दूरी को हम डबल कर देते हैं, ये आर को, आर को डबल कर देंगे तो टू आर का स्क्वायर होगा, टू आर का स्क्वायर आएगा, दो दूनी चार, तो चार यहाँ लिख दिए मैंने, वन अपॉन फोर, और ये पूरा का पूरा क्या है, एफ है, तो एफ डैश क्या आएगा, एफ अपॉन फोर। इसका मतलब है एक बटे चार गुना हो जाएगा, कम हो जाएगा, एक बटे चार गुना ये हो जाएगा। फिफ्टींथ हो गया। आगे बात समझ में, दूरी दुगनी करेंगे तो एक बटे चार गुना आएगा। निर्वात की विद्युतशीलता एप्सिलॉन जीरो और परावैद्युत माध्यम की विद्युतशीलता एप्सिलॉन में क्या संबंध है, ये है relation, epsilon is equal to epsilon naught K. यदि हम यहाँ कांस्टेंट किसी माध्यम की बात करते हैं तो एप्सिलॉन जीरो के बगल में हम के लिख देते हैं इस फार्मूले में। उसका कारण ये है कि वहां एप्सिलॉन आना चाहिए। माध्यम यदि है तो या तो हम लिखें फोर पाई एप्सिलॉन माध्यम की विद्युतशीलता, या हम लिख दें एप्सिलॉन जीरो के, जहां के क्या कहलाता है, माध्यम का परावैद्युतांक। अलग-अलग माध्यमों के परावैद्युतांक अलग-अलग होते हैं। जैसे अभी वायु का बताया एक होता है, धातु का क्या है अनंत होता है, पैराफिन का जो है वो 2.25 और वाटर का होता है 78.2। तो अलग-अलग माध्यमों के अलग-अलग परावैद्युतांक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक समान विद्युत क्षेत्र में खींची गई बल रेखाएँ की कैसी होती हैं, परस्पर समानांतर होती हैं यदि विद्युत क्षेत्र समान है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 है, एक विद्युत द्विध्रुव पर नेट आवेश कितना होता है, ये जीरो होता है, प्लस चार्ज होता है विद्युत द्विध्रुव पर और माइनस चार्ज होता है, प्लस क्यू और माइनस क्यू, और दोनों के बीच में बहुत अल्प दूरी होती है, मध्य बिंदु जीरो लेते हैं हम, इसी से अक्षीय और निरक्षीय स्थिति सब हमने पढ़ा है। तो नेट चार्ज कितना होता है, जीरो होता है। बराबर और विपरीत आवेश होते हैं प्लस क्यू और माइनस क्यू।
नाइनटीन क्वेश्चन पे आते हैं। पृथ्वी का विभव अनंत शून्य माना जाता है। पृथ्वी का विभव क्या माना जाता है? ज़ीरो। उसी को रेफरेंस मान के हम चलते हैं। विद्युत विभव का विमीय सूत्र, ये हमने पिछले वीडियो में विभव का जो बनाया था, आपको पढ़ाया था, उसमें मैंने निकाल के बताया। विभव एम एल टू टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस वन, ये एक्चुअली में डब्ल्यू अपॉन क्यू होता है विभव का हमारा फार्मूला। तो इससे हम इजीली निकाल सकते हैं। डब्ल्यू होता है M L two T minus two, M W का विमीय सूत्र है एम एल टू और टी माइनस ये टू, और क्यू का आप जानते हैं ए टी होता है। क्यू क्या होता है? I T, आई धारा और टी टाइम, धारा और समय का गुणनफल आवेश कहलाता है। तो ये देखिए M L two, M L two आ रहा है, टी ऊपर जाएगा तो ये माइनस वन बढ़ जाएगा, तो टी माइनस थ्री और ए माइनस वन, इस तरह से ये आया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। 10 सेंटीमीटर के धातु के खोखले गोले पर 10 माइक्रोकूलाम आवेश एक समान रूप से वितरित है। इसके पृष्ठ पर 900 वोल्ट है विभव, गोले के केंद्र पर विभव कितना होता है? ये सारी चीजें जो दी हैं ये हमको कंफ्यूज करने के लिए दी हैं। जितना सरफेस पर वोल्टेज होता है खोखले गोले के, उतना ही केंद्र पर होगा, तो वो कितना होगा? 900 वोल्ट, 900 वोल्ट। कुचालक माध्यम की उपस्थिति का चालक के विभव पर क्या प्रभाव पड़ता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। तो विभव का सूत्र क्या है? One upon four pi epsilon zero Q upon R. और ये हम किसकी एयर की बात कर रहे हैं? कुचालक करेंगे तो हम एप्सिलॉन not के लिखेंगे, इसका मतलब है वो वन अपॉन के गुना रह जाएगा, नीचे के आ जाएगा ना तो वो घट जाता है, एक बटे के गुना रह जाता है। के क्या है जिसमें? माध्यम का परावैद्युतांक है। ट्वेंटी थर्ड में हम देते हैं द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति में विद्युत विभव, मैंने अभी चर्चा भी करी और आपको याद भी होगा, ये जीरो होता है। द्विध्रुव पर बराबर दूरी पर जो हम निकालते हैं तो प्लस क्यू से plus Q, one upon four pi epsilon zero Q upon R, और उधर माइनस आ जाता है, दोनों कैंसिल हो जाते हैं, जीरो आता है। विद्युत क्षेत्र में दूरी के साथ विभव परिवर्तन की दर आपने याद कर लिया होगा, इसको कहा जाता है विभव प्रवणता। E is equal to minus D V upon D X. दूसरे शब्दों में विभवांतर बराबर तीव्रता गुणित दूरी, जिसका हमने उपयोग भी किया समानांतर प्लेट संधारित्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। 10 कूलाम के आवेश से किसी चालक के विभव में 2 वोल्ट की वृद्धि होती है तो धारिता उसकी कितनी होगी? तो आवेश दिया है, विभव दिया है, तो इसका मतलब है हम धारिता आसानी से निकाल सकते हैं, बशर्ते कि हमें फार्मूला पता हो। C is equal to होता है क्यू अपॉन वी, तो क्यू अपॉन वी से दस बटे दो, क्यू की वैल्यू दस है तो ये दो है, दस बटे दो यानी फाइव फैराड।
दो संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर कौन सी राशि समान होती है? डेरिवेशन किया है हमने। तो श्रेणी क्रम में जब हम जोड़ते हैं तो क्या बराबर होता है? आवेश बराबर होता है, चार्ज बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समानांतर क्रम जोड़ने पर क्या बराबर होता है? मैंने बताया था समानांतर क्रम में जोड़ते हैं तो विभव बराबर होता है। हर संधारित्र की प्लेटों पर विभव समान होगा, क्योंकि सारी प्लेटें दो बिंदुओं के बीच में जुड़ी रहती हैं। तो जो दो बिंदुओं के बीच का विभव होगा वही प्रत्येक संधारित्र पर होगा, विभव समान रहता है, श्रेणी क्रम में आवेश समान रहता है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है हमारा, तीन माइक्रोफैरड धारिता के तीन संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो परिणामी धारिता कितनी होगी? श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, one upon C is equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. इसका मतलब है one upon three plus one upon three plus one upon three. LCM लेंगे थ्री आएगा, ऊपर one plus one plus one तो three upon three one microfarad. किसी आवेशित चालक में कितनी ऊर्जा संचित होती? तो आवेशित चालक की ऊर्जा का सूत्र है U बराबर हाफ क्यू भी, एक तो ये है, दूसरा हाफ सी भी स्क्वायर, इसलिए है Q is equal to C V होता है। ये देखिए यहां से Q is equal to क्या होता है, सी भी, सी और V का तिर्यक गुणा करिए तो यहाँ सी भी कर देंगे तो सी भी स्क्वायर, और तीसरा Q स्क्वायर अपॉन सी, ये अभी हमने Q का रखा था, यदि V का मान रख दें यहाँ से तो ये Q बटे C रखाएगा इधर, तो Q स्क्वायर बटे C वन बाई टू। तो ये तीन फार्मूले ऊर्जा के होते हैं। थर्टी क्वेश्चन है, क्या किसी बिंदु पर विभव शून्य हो परंतु तीव्रता शून्य ना हो? ऐसा होता है? जी हाँ, निरक्षीय स्थिति में विभव शून्य होता है परंतु तीव्रता शून्य नहीं होती, वो आती है one upon four pi epsilon zero P upon R Q, लेकिन विभव क्या आता है? जीरो आता है। अब हम डिटेल में कुछ न्यूमेरिकल जो एनसीईआरटी की बुक में है, जो हमारी एमपी बोर्ड ने अडॉप्ट की है, उस बुक में कुछ न्यूमेरिकल्स हैं, उनको करेंगे। चलिए समझिएगा। पहला क्वेश्चन उसमें से ये है, वायु में एक दूसरे से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे 30 सेंटीमीटर दूरी पर दो छोटे आवेशित गोलों पर क्रमशः दो गुणित दस की घात ऋण सात और तीन गुणित दस की घात ऋण सात कूलाम आवेश हैं। इनके बी, इनके बीच में कितना बल लग रहा है? तो बल निकालने के लिए फार्मूला हमको पता है, कूलम्स लॉ। क्यू वन कितना दिया है? दो गुणित दस की घात ऋण सात। क्यू टू कितना दिया है? तीन गुणित दस की घात ऋण सात। दूरी सेंटीमीटर में दी है, हम एसआई पद्धति में करते हैं तो हम इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो एक मीटर में एक सेंटीमीटर में दस की घात ऋण दो मीटर होते हैं, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। दस की घात ऋण दो का गुणा होगा तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री। कैसे हो गया? आप चाहें तो बटे सौ कर दें तो जीरो से जीरो कटेगा और तीन में दस का भाग होगा तो जीरो पॉइंट थ्री आएगा। इसमें वैल्यू रख देंगे। आपको पता है one by four pi epsilon zero की वैल्यू होती है नौ गुणित दस की घात नौ, ये नौ घात में है, और Q1 की वैल्यू दो गुणित दस की घात ऋण सात, Q2 की वैल्यू तीन गुणित दस की घात ऋण सात, ये दस की घात नौ है। आपको एक सौ नौ दिख रहा होगा, ये पावर सही से नहीं लग पाई, ये नौ गुणित दस की घात नौ है। तो हम इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, 0.3 का वर्ग आर की वैल्यू रख दी तो 0.3 इंटू ज़ीरो पॉइंट थ्री, तो ये दो गुणित दस की घात ऋण सात, ये दस और दस मैंने ऊपर कर दिए, पॉइंट हटा दिए इनके, पॉइंट थ्री का पॉइंट हटा तो ऊपर इंटू टेन, इस पॉइंट थ्री का हटा तो इंटू टेन। अब हम इनको गुणा कर लेते हैं, ये देखिए नौ ऊपर बचा, तीन गुणे तीन नौ, नौ से नौ क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया तो हमारे पास आ गया दो तीन छः। अब देखिए सात और सात ये माइनस के चौदह हो गए, और नौ और ये दो दस, नौ और दो ग्यारह, ऋण सात और ऋण सात घात जुड़ी तो ऋण चौदह, और ये दस की घात नौ है और दस और दस द, तो ये दो घात हो गई तो नौ और दो ग्यारह, और इसमें से चौदह में से माइनस का चौदह है, ग्यारह प्लस का है, घात घटेगी तो six into ten to the power minus three newton, ये दोनों के बीच में बल आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका अपन। दूसरा प्रश्न, ये एनसीईआरटी के बुक के क्वेश्चन है। Zero point four, zero point four microcoulomb आवेश के किसी छोटे गोले पर किसी अन्य आवेशित छोटे गोले के कारण वायु में 0.2 न्यूटन का बल लगता है। यदि दूसरे गोले पर माइनस ज़ीरो पॉइंट एट माइक्रोकूलाम आवेश हो तो दो बातें निकालना है, दोनों गोलों के बीच में दूरी कितनी है, दूसरे गोले पर पहले गोले के कारण कितना बल लगता है। अब देखिए बल हमें दिया है और दूरी निकालना है, फार्मूला तो वही लगेगा। ये Q1 की वैल्यू क्या दी है, 0.4 माइक्रोकूलाम, हमने इसको कन्वर्ट किया कूलाम में, 10 की घात ऋण छह का गुणा, और माइनस आठ माइक्रोकूलाम हमने इसको कन्वर्ट किया, आर दी है निकालना है, एफ दिया है 0.2 न्यूटन, फार्मूला हमने लिखा कूलम्स लॉ से, ये आर स्क्वायर यदि इससे निकालें तो एफ कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। एफ जब नीचे आएगा तो इसकी वैल्यू 10 की घात नौ, नौ गुणित दस की घात नौ, one upon four pi epsilon zero. Q one की value point four into ten to the power minus six, Q two की value point eight into ten to the power minus six, और नीचे एफ, एफ की वैल्यू जीरो पॉइंट टू न्यूटन। अब हमने इसको सॉल्व किया, सॉल्व किया तो क्या आया, ये पॉइंट टू है और ये पॉइंट फोर है, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो गया, ये पॉइंट से पॉइंट हमने कैंसिल कर दिया, दो दूनी चार, यहाँ क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, तो यहाँ आएगा हमारा Point eight into two one point six और नाइन। अब दस की घात नौ और छः और छः बारह, ऋण बारह में से नौ गया तो दस की घात ऋण तीन। हमने इसको क्या कर लिया, सिक्सटीन कर दिया। सिक्सटीन किया तो सोलह नंबर एक सौ चवालीस और दस की घात ये ऋण चार हो गए। अब आर स्क्वायर था, ये आर निकालना है तो इसके ऊपर क्या लग जाएगा, अंडर रूट, इसका वर्गमूल निकलेगा। तो दस की घात ऋण चार का दस की घात ऋण दो आएगा और एक सौ चवालीस का बारह आएगा। ये आंसर काय में आएगा, मीटर में। दस की घात ऋण दो मीटर लिखा है, इसका मतलब है सौ का भाग हो रहा है तो ये जीरो बारह सेंटीमीटर हुआ। दस की घात ऋण दो मीटर यानी एक सेंटीमीटर, तो डिस्टेंस क्या आई हमारी, बारह सेंटीमीटर। तो इजीली हमने ये निकाल ली, तो फार्मूला वही है, ये बारह सेंटीमीटर आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करके देख, अच्छा इसका बी और है, दूसरे गोले पर पहले गोले के कारण कितना बल लगता है। अब देखिए एक गोला जितने पर बल लगाता है उसको वेक्टर एफ वन टू कहते हैं, वो बराबर होगा एफ टू वन के। तो दूसरे गोले पर पहले गोले के द्वारा आरोपित बल भी कितना होगा, जीरो पॉइंट टू न्यूटन।
तो आज आपने रिवीजन किया हमारे अध्याय दो का। हमारा घर हमारा विद्यालय की समय सारणी के अनुसार आप अपने अध्यापक शिक्षक शिक्षिकाओं के मार्गदर्शन में घर पर रहकर पढ़िएगा और पूरे चैप्टर को अच्छी तरह से समझिएगा, शिक्षकों का मार्गदर्शन लीजिएगा। Thank you very much.